नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है जितेश और स्वागत करता हूँ आप सभी का आप लोगों के अपने चैनल uttar pathshala में। दोस्तों आज है 11 सितंबर और आज हम करने वाले हैं 11 सितंबर से रिलेटेड सभी current affairs का डीपली डिस्कशन, जो आपके एग्जाम पर्पस से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो दोस्तों आप ये वीडियो बहुत ध्यान से देखिएगा, लास्ट में मैं आपसे एक क्वेश्चन भी पूछूँगा जिसका आंसर आपको हमारे कमेंट बॉक्स में देना होगा। तो दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमारे चैनल uttar pathshala को सब्सक्राइब कीजिए। आप बेल आइकन को जरूर प्रेस कीजिएगा दोस्तों, जिससे चैनल से रिलेटेड सभी नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सकें। आप हमें ट्विटर, इंस्टाग्राम और फेसबुक पर फॉलो कर सकते हैं। हमारे सभी सोशल हैंडल्स के लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिए हुए हैं। चैनल से रिलेटेड किसी भी जानकारी के लिए या हमारे व्हाट्सएप ग्रुप में जुड़ने के लिए आप हमें हमारे इस व्हाट्सएप नंबर पर भी कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। और दोस्तों आप इस वीडियो की पीडीएफ फाइल हमारे टेलीग्राम ग्रुप से डाउनलोड कर सकते हैं। हमारे टेलीग्राम ग्रुप की लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दी गई है। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं 11 सितंबर के current affairs. और आज का पहला करंट अफेयर है, Indian rating एजेंसी ने चालू वित्त वर्ष में भारतीय अर्थव्यवस्था में ग्यारह दशमलव आठ फीसदी गिरावट का अनुमान जताया है। तो जी हाँ दोस्तों, फिच रेटिंग्स की भारतीय शाखा Indian ratings and research ने भारत के वित्त वर्ष 2021 के सकल घरेलू उत्पाद वृद्धि अनुमान को घटाकर माइनस इलेवन पॉइंट एट परसेंट कर दिया है, जो पहले माइनस फाइव पॉइंट थ्री परसेंट आंका गया था। साथ ही रेटिंग एजेंसी ने वित्त वर्ष 2021 में आर्थिक नुकसान अठारह दशमलव चार चार लाख करोड़ रुपए तक होने का अनुमान जारी किया है। इसके अलावा रेटिंग एजेंसी का अनुमान है कि अगले वित्त वर्ष यानी 2022 में भारतीय अर्थव्यवस्था 9.9% की वृद्धि दर्ज करेगी। हालाँकि इसमें पिछले वित्त वर्ष के कमजोर आधार प्रभाव होगा। वित्त वर्ष 2021 की पहली तिमाही यानी कि अप्रैल से जून में भारतीय अर्थव्यवस्था में रिकॉर्ड 23.9% की गिरावट आई थी, जो कोविड नाइन्टीन महामारी लॉकडाउन के प्रभाव के कारण Indian rating एजेंसी के सत्रह दशमलव जीरो प्रतिशत के पूर्वानुमान से बहुत अधिक थी। यदि बात करें इंडिया रेटिंग्स एंड रिसर्च के एमडी और सीईओ के बारे में, तो वो हैं दोस्तों रोहित करण साहनी। और इंडिया रेटिंग और रिसर्च का मुख्यालय है दोस्तों मुंबई, महाराष्ट्र में। अगला करंट अफेयर है, उत्तर प्रदेश में हुआ जैविक खाद्य प्रसंस्करण इकाई का उद्घाटन। तो जी हाँ दोस्तों, केंद्रीय खाद्य प्रसंस्करण उद्योग मंत्री हरसिमरत कौर बादल ने उत्तर प्रदेश में जैविक खाद्य प्रसंस्करण इकाई का उद्घाटन किया है। इस खाद्य प्रसंस्करण इकाई के उद्घाटन से 5000 किसान लाभान्वित होंगे। इससे पचास दशमलव तीन तीन करोड़ रुपए के निवेश का लाभ मिलने की उम्मीद है। इस इकाई का नाम Messrs organic India private limited है, जिससे 100 लोगों को प्रत्यक्ष और 250 लोगों को अप्रत्यक्ष रूप से रोजगार मिलने की संभावना है। Messrs organic India private limited को पचपन दशमलव एक तीन करोड़ रुपए की कुल लागत से स्थापित किया गया है। इस इकाई की प्रतिदिन 3 मीट्रिक टन की प्रसंस्करण क्षमता बनाई गई है और यह 350 करोड़ रुपए की कृषि उपज का प्रसंस्करण करेगी दोस्तों। तो उत्तर प्रदेश में जैविक खाद्य प्रसंस्करण इकाई का उद्घाटन हरसिमरत कौर बादल द्वारा किया गया है। तो ये रहा दोस्तों मैप में उत्तर प्रदेश। बात करें उत्तर प्रदेश की तो उत्तर प्रदेश उत्तर भारत का एक राज्य है। यह लगभग 20 करोड़ से अधिक निवासियों के साथ भारत में सबसे अधिक जनसंख्या वाला राज्य है और साथ ही दुनिया में सबसे अधिक जनसंख्या वाला देश उपखंड है। यह एक अप्रैल उन्नीस सौ सैंतीस को ब्रिटिश शासन के दौरान संयुक्त प्रांत आगरा व अवध के रूप में स्थापित किया गया था। ब्रिटिश शासनकाल में इसे यूनाइटेड प्रोविंस कहा जाता था, जो कि 1950 में बदलकर उत्तर प्रदेश हो गया। इस तरह सामान्य बोलचाल में यूपी कहे जाने वाले प्रांत का आधिकारिक नाम बदल जाने के बाद भी संक्षिप्त नाम अपरिवर्तित रहा। राज्य की प्रशासनिक व विधायिक राजधानी लखनऊ और न्यायिक राजधानी प्रयागराज है और प्रशासनिक कारणों से इसे 18 मंडलों और 75 जिलों में विभाजित किया गया है। 9 नवंबर 2000 को एक नया राज्य उत्तराखंड राज्य के हिमालयी पहाड़ी क्षेत्र से बनाया गया था। राज्य की दो प्रमुख नदियाँ गंगा और यमुना प्रयागराज में मिलती हैं और फिर आगे गंगा के रूप में बहती हैं। हिंदी राज्य में सबसे व्यापक रूप से बोली जाने वाली भाषा है और राज्य की आधिकारिक भाषा भी है। राज्य की राजधानी है दोस्तों लखनऊ और उत्तर प्रदेश की स्थापना हुई थी 24 जनवरी 1950 को। उत्तर प्रदेश में 75 जिले हैं और वर्तमान में उत्तर प्रदेश की राज्यपाल हैं आनंदीबेन पटेल और वहां के मुख्यमंत्री हैं योगी आदित्यनाथ और उप मुख्यमंत्री हैं Keshav Prasad Maurya. Next current affair है, कर्नाटक सीएम ने वीर सावरकर के नाम पर बने फ्लाईओवर का उद्घाटन किया है दोस्तों। तो जी हाँ दोस्तों, कर्नाटक के मुख्यमंत्री बी एस येदियुरप्पा ने बेंगलुरु में वीर सावरकर फ्लाईओवर का उद्घाटन किया है। शहर के मेजर संदीप उन्नी कृष्णन रोड पर 400 मीटर लंबे फ्लाईओवर का निर्माण किया गया है। बेंगलुरु के निगम निकाय बृहत बेंगलुरु महानगर पब्लिक बीबीएमपी ने 34 करोड़ रुपए की लागत से इस फ्लाईओवर का निर्माण किया है। इस फ्लाईओवर के निर्माण की परियोजना सितंबर 2017 में शुरू हुई थी। तो जी हाँ दोस्तों, कर्नाटक के सीएम ने वीर सावरकर के नाम पर बने फ्लाईओवर का उद्घाटन किया है। ये रहा दोस्तों मैप में कर्नाटक। बात करें कर्नाटक की तो कर्नाटक जिसे कर्नाटक कहा जाता है दक्षिण भारत का एक राज्य है। इस राज्य का गठन 1 नवंबर 1956 को राज्य पुनर्गठन अधिनियम के अधीन किया गया था। यह पहले मैसूर राज्य कहलाता था। 1973 में पुनर्नामकरण कर इसका नाम कर्नाटक कर दिया गया। इसकी सीमाएँ पश्चिम में अरब सागर, उत्तर पश्चिम में गोवा, उत्तर में महाराष्ट्र, पूर्व में आंध्र प्रदेश, दक्षिण पूर्व में तमिलनाडु एवं दक्षिण में केरल से लगती हैं। तीस जिलों के साथ यह राज्य छठा सबसे बड़ा राज्य है। राज्य की आधिकारिक और सर्वाधिक बोले जाने वाली भाषा कन्नड़ है। कर्नाटक शब्द के उद्गम के कई व्याख्याओं में सर्वाधिक स्वीकृत व्याख्या यह है कि कर्नाटक शब्द का उद्गम कन्नड़ शब्द करु अर्थात काली या ऊँची और नाडु अर्थ भूमि या प्रदेश या क्षेत्र से आया है, जिसके संयोजन करुनाडु का पूरा अर्थ होता है काली भूमि या ऊँचा प्रदेश। काला शब्द यहाँ बयलुसीम क्षेत्र की काली मिट्टी से आया है और ऊँचा यानी दक्कन के पठारी भूमि से आया है। ब्रिटिश राज में यहाँ के लिए कर्नाटिक शब्द का प्रयोग किया जाता था, जो कृष्णा नदी के दक्षिणी ओर की प्रायद्वीपीय भूमि के लिए प्रयुक्त है और मूलतः कर्नाटक शब्द का अपभ्रंश है। कर्नाटक की राजधानी है दोस्तों बेंगलुरु और वहाँ का सबसे बड़ा शहर है वो भी बेंगलुरु। और कर्नाटक की राजभाषा है कन्नड़ और कर्नाटक का गठन हुआ था एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन को। कर्नाटक के राज्यपाल हैं वजुभाई वाला और मुख्यमंत्री हैं बी एस येदियुरप्पा। कर्नाटक का जो विधानमंडल है दोस्तों वो द्विसदनीय विधानमंडल है, जिसके विधान परिषद में पिछहत्तर सीटें और विधानसभा में 225 सीटें हैं। कर्नाटक से राज्यसभा के लिए 12 सीटें और लोकसभा के लिए दोस्तों 28 सीटें हैं। अगला करंट अफेयर है, एआईएम ने Atmanirbhar Bharat Arise Atal new India challenge पहल का शुभारंभ किया है। तो जी हाँ दोस्तों, अटल इनोवेशन मिशन एआईएम नीति आयोग द्वारा Atmanirbhar Bharat Arise Atal new India challenges की शुरुआत की गई है। यह कार्यक्रम भारतीय एमएसएमईज और स्टार्टअप्स में अनुसंधान और नवाचार को लागू करने में बढ़ावा देगा। यह पहल एमएसएमई क्षेत्र को बढ़ावा देने के लिए आवश्यक नवाचारों को पहचानने और बढ़ावा देने में मदद करेगी। यह कार्यक्रम अलग-अलग सेक्टर की समस्याओं का इनोवेटिव समाधान खोजने के लिए भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन इसरो, चार मंत्रालयों, रक्षा मंत्रालय, खाद्य प्रसंस्करण उद्योग मंत्रालय, स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्रालय और आवास एवं शहरी मामलों का मंत्रालय और संबंधित उद्योगों द्वारा संचालित किया जाएगा। यह कार्यक्रम प्रस्तावित प्रौद्योगिकी समाधान और उत्पाद के त्वरित विकास के लिए 50 लाख रुपए तक के वित्त पोषण की सहायता करके लागू अनुसंधान आधारित नवाचारों की मदद करेगा। तो जी हाँ दोस्तों, अटल इनोवेशन मिशन ने Atmanirbhar Bharat Arise Atal new India challenges पहल का शुभारंभ किया है। अगला करंट अफेयर है, आईएसए ने वर्ल्ड सोलर टेक्नोलॉजीज समिट की मेजबानी की है दोस्तों। तो पहली वर्ल्ड सोलर टेक्नोलॉजी समिट का आयोजन 8 सितंबर 2020 को वर्चुअली मोड में किया गया। इस समिट का उद्घाटन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा किया गया। इस शिखर सम्मेलन का मुख्य उद्देश्य अत्याधुनिक प्रौद्योगिकियों और अगली पीढ़ी की प्रौद्योगिकियों पर ध्यान केंद्रित करना था। इस तरह की प्रौद्योगिकियों सौर ऊर्जा को अधिक कुशल से बनाने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाएगी। इस समिट में एक सौ उनपचास देशों के छब्बीस हजार से अधिक प्रतिभागियों ने वर्चुअली हिस्सा लिया दोस्तों। पहले विश्व सौर प्रौद्योगिकी शिखर सम्मेलन वर्ल्ड सोलर टेक्नोलॉजी समिट का आयोजन अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन आईएसए द्वारा federation of Indian chambers of commerce and industry FICCI के साथ मिलकर नई तकनीकों पर ध्यान केंद्रित करने और सौर ऊर्जा के क्षेत्र में नवाचार के लिए इनोवेशन पर ISA global leadership task force के संयोजक के रूप में किया गया। इस समिट में नोबेल पुरस्कार विजेता डॉक्टर माइकल स्टैनली विटिंगम ने भी मुख्य भाषण प्रस्तुत किया। उन्हें लिथियम आयन बैटरी की क्रांतिकारी खोज के लिए 2019 में रसायन विज्ञान जॉन बी गुडेनी और अकीरो योशिनो के साथ संयुक्त रूप से नोबेल पुरस्कार दिया गया था। बात करें अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन की, तो अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन का जो मुख्यालय है दोस्तों वो है गुरुग्राम में, और अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन की स्थापना हुई थी 30 नवंबर 2015 को। अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन के जो वर्तमान लीडर हैं, वो हैं Upendra Tripathi. Next current affair है। राष्ट्रीय जल जीवन मिशन ने वेबिनार का आयोजन किया है दोस्तों। तो जी हाँ दोस्तों, जल शक्ति मंत्रालय ने राष्ट्रीय जल जीवन मिशन के फ्लैगशिप कार्यक्रम जल जीवन मिशन के आउटपुट और परिणामों की योजना निर्माण, कार्यान्वयन एवं निगरानी पर एक वेबिनार आयोजन किया। इस वेबिनार में विभिन्न राज्यों, केंद्र शासित प्रदेशों के सार्वजनिक स्वास्थ्य इंजीनियरिंग विभागों, ग्रामीण जल आपूर्ति विभागों के लगभग 2500 राज्य, जिला और ब्लॉक के अधिकारियों ने हिस्सा लिया। जल जीवन मिशन राज्यों के साथ साझेदारी में कार्यान्वित किया जा रहा है। इसका उद्देश्य देश के प्रत्येक ग्रामीण परिवार को पर्याप्त मात्रा में एवं किफायती सेवा प्रदायगी प्रभारों के साथ नियमित एवं दीर्घकालिक आधार पर अनुशंसित गुणवत्ता वाला आश्वस्त पीने के पानी की आपूर्ति सुनिश्चित करना है, जिससे कि उनके जीवन स्तर में सुधार आ सके। बात करें मिशन के प्रमुख उद्देश्यों के बारे में तो मिशन के प्रमुख उद्देश्य हैं हर घर में पानी की आपूर्ति सुनिश्चित करना, दीर्घकालिक आधार पर जल आपूर्ति प्रणालियों की कार्यक्षमता पर ध्यान देना, विकेंद्रीकृत संचालन और प्रबंधन व्यवस्था और स्थानीय समुदाय द्वारा पानी की गुणवत्ता की निगरानी। अगला करंट अफेयर है, आरबीआई ने समाप्त किया Aditya Birla Idea Payments Bank का बैंकिंग दर्जा। तो जी हाँ दोस्तों, भारतीय रिजर्व बैंक द्वारा बैंकिंग विनियम अधिनियम उन्नीस सौ उनचास के तहत 28 जुलाई 2020 से Aditya Birla Idea Payments ABIP bank के बैंकिंग काज काज पर पाबंदी लगा दी है। इसके साथ ही एबीआईपी पर बैंकिंग दर्जा समाप्त हो गया है। Aditya Birla Idea Payments Bank के स्वैच्छिक तौर पर कारोबार समाप्त करने के आवेदन के बाद यह परिसमापन की दिशा बढ़ेगा। Aditya Birla Idea Payments Bank में ग्रासिम इंडस्ट्रीज लिमिटेड की इक्यावन प्रतिशत और वोडाफोन आइडिया लिमिटेड की उनपचास प्रतिशत की हिस्सेदारी थी। तो जी हाँ दोस्तों, आरबीआई ने Aditya Birla Idea Payments Bank का बैंकिंग दर्जा अब समाप्त कर दिया है। बात करें Aditya Birla Idea Payments ABIP bank के बारे में तो फरवरी 2018 में Aditya Birla Idea Payments Bank अगस्त 2015 में आरबीआई द्वारा 11 फर्मों को लाइसेंस जारी करने के बाद से बैंकिंग परिचालन का भुगतान शुरू करने की चौथी इकाई बन गई थी। बैंक को अप्रैल 2017 में भुगतान बैंक के रूप में संचालित करने के लिए बैंकिंग लाइसेंस प्राप्त हुआ था। इसे प्रीपेड पेमेंट्स इंस्ट्रूमेंट व्यवसाय पर काम करने के लिए प्राधिकरण भी मिला था। तो अब Aditya Birla Idea Payments ABIP की बैंकिंग के लिए आरबीआई ने समाप्त कर दी है। नेक्स्ट करंट अफेयर है, एसबीआई जैविक कपास उत्पादकों के लिए शुरू करेगा नई ऋण योजना। तो भारतीय स्टेट बैंक जैविक कपास उत्पादकों के लिए सफल नामक एक नया ऋण उत्पाद शुरू करने की योजना बना रहा है। उत्पाद safe and fast agriculture loan Safal मुख्य रूप से जैविक कपास उगाने वालों पर केंद्रित होगी, जिन्होंने पहले कभी भी ऋण नहीं लिया है। एसबीआई इस उद्देश्य की पूर्ति के लिए आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस और मशीन लर्निंग का इस्तेमाल करेगा। तो एसबीआई जैविक कपास उत्पादकों के लिए सफल नामक एक नई ऋण योजना की शुरुआत करने की योजना बना रहा है। दोस्तों बात करें एसबीआई की तो एसबीआई जो स्थापना हुई थी इंपीरियल बैंक ऑफ इंडिया के रूप में हुई थी 2 जून 1806 में। इंपीरियल बैंक ऑफ इंडिया इसको कहा गया 1921 से 1955 तक। उसके बाद इसे कहा गया bank of Calcutta. Bank of Calcutta की स्थापना हुई थी 2 जून 1806 को और इसे बैंक ऑफ कलकत्ता कहा गया 1806 से 1921 तक। फिर इसे कहा गया bank of Bombay. Bank of Bombay की स्थापना हुई थी 15 अप्रैल 1840 को। 15 अप्रैल 1840 से 1921 तक बैंक ऑफ बॉम्बे एसबीआई को कहा गया और उसके बाद बैंक ऑफ मद्रास इसे कहा गया, जिसकी स्थापना हुई थी 1 जुलाई 1843 को। तो 1843 से 1921 तक इसे बैंक ऑफ मद्रास के नाम से जाना गया और 27 जनवरी 1921 को इसे इंपीरियल बैंक ऑफ इंडिया के नाम से जाना गया दोस्तों। और 1921 से एसबीआई को 1955 तक इंपीरियल बैंक ऑफ इंडिया और फाइनली 1 जुलाई 1955 से इसे स्टेट बैंक ऑफ इंडिया का दर्जा मिला दोस्तों। अब बात करें स्टेट बैंक ऑफ इंडिया के हेडक्वार्टर के बारे में, तो स्टेट बैंक ऑफ इंडिया का हेडक्वार्टर है मुंबई, महाराष्ट्र में और वर्तमान में इसके चेयरमैन हैं रजनीश कुमार। अगला करंट अफेयर है, बैंक ऑफ बड़ौदा ने आईबीए द्वारा जारी ईज 2.0 इंडेक्स में टॉप किया है दोस्तों। तो जी हाँ दोस्तों, बैंक ऑफ बड़ौदा को हाल ही में जारी ईज बैंकिंग सुधार सूचकांक 2.0 में पहले स्थान पर रखा गया है। इस वही सूचकांक में भारतीय स्टेट बैंक और ओरिएंटल बैंक ऑफ कॉमर्स को क्रमशः दूसरा और तीसरा स्थान मिला है। भारतीय बैंकिंग संघ द्वारा ease enhanced access and service excellence सुधार सूचकांक को तैयार किया गया है। इस सूचकांक को जारी करने का उद्देश्य सार्वजनिक उपक्रमों के बीच प्रतिस्पर्धा बढ़ाकर उन्हें एक दूसरे से सीखने के लिए प्रोत्साहित करके पीएसबी में जरूरी बदलाव लाना है दोस्तों। तो बैंक ऑफ बड़ौदा ने आईबीए द्वारा जारी ईज 2.0 इंडेक्स में टॉप किया है और दूसरे स्थान पर रहे हैं भारतीय स्टेट बैंक और तीसरे स्थान पर रहा है ओरिएंटल बैंक ऑफ कॉमर्स। सूचकांक छह विषयों पर आधारित किया गया था, जिसमें 120 से अधिक उद्देश्य मैट्रिक्स पर सार्वजनिक क्षेत्र के बैंक के प्रदर्शन को मापा जाता है। वो जो छह विषयों पर आधारित था, बात करें उस सूचकांक की, तो सूचकांक है दोस्तों responsible banking, customer responsiveness, credit offtake, governance and HR, PSBS as Udyami Mitra for MSMEs, deepening financial inclusion and digitalisation. अगर बात करें इंडियन बैंकिंग एसोसिएशन के सीईओ की, तो वो हैं दोस्तों सुनील मेहता। और इंडियन बैंकिंग एसोसिएशन की स्थापना हुई थी 26 सितंबर 1946 को और इंडियन बैंकिंग एसोसिएशन का मुख्यालय है दोस्तों मुंबई, महाराष्ट्र में। अब बैंक ऑफ बड़ौदा ने टॉप किया है, तो बात करें बैंक ऑफ बड़ौदा की, तो बैंक ऑफ बड़ौदा एक पब्लिक सेक्टर का बैंक है दोस्तों, जिसकी स्थापना हुई थी 20 जुलाई 1908 को और इसके फाउंडर थे सयाजीराव गायकवाड़ और इसका जो हेडक्वार्टर है दोस्तों वो है वडोदरा, गुजरात में और वर्तमान में इसके चेयरमैन हैं हसमुख आधिया और एमडी और सीईओ हैं संजीव चड्डा। नेक्स्ट करंट अफेयर है, अनिल जैन होंगे ऑल इंडिया टेनिस एसोसिएशन के नए अध्यक्ष। तो जी हाँ दोस्तों, अखिल भारतीय टेनिस संघ द्वारा अनिल जैन को अपना नया अध्यक्ष चुना गया है। वहीं अनिल धूपर को महासचिव बनाया गया है। साथ ही भारत के डेविस कप कप्तान रोहित राजपाल को 2024 तक चार साल के कार्यकाल के लिए कोषाध्यक्ष चुना गया था। सभी पदाधिकारी साथ ही नई कार्यकारी समिति के सदस्य निर्विरोध चुने गए हैं। अनिल जैन एआईटीए अध्यक्ष के रूप में प्रवीण महाजन का स्थान लेंगे और धूपर हिरणमय चटर्जी का स्थान लेंगे। बात करें ऑल इंडिया टेनिस एसोसिएशन की स्थापना के बारे में तो ऑल इंडिया टेनिस एसोसिएशन की स्थापना हुई थी दोस्तों मार्च 1920 में और अखिल भारतीय टेनिस संघ का जो मुख्यालय है दोस्तों वो है आर के खन्ना टेनिस स्टेडियम, नई दिल्ली। तो अनिल जैन बन गए हैं ऑल इंडिया टेनिस एसोसिएशन के नए अध्यक्ष। नेक्स्ट करंट अफेयर है, सर डेविड एटनबरो को इंदिरा गांधी शांति पुरस्कार से सम्मानित किया गया है दोस्तों। तो सर डेविड एटनबरो को वर्ष 2019 के लिए प्रतिष्ठित दो इंदिरा गांधी शांति पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। वह एक अंग्रेजी प्रसारक और इतिहासकार हैं। वह बीबीसी नेचुरल हिस्ट्री यूनिट को लिखने और प्रस्तुत करने के लिए लोकप्रिय हैं। उन्होंने पृथ्वी पर जैव विविधता को संरक्षित और सुरक्षित रखने के लिए जागरूक करने पर काम किया है दोस्तों। बात करें इंदिरा गांधी शांति पुरस्कार के बारे में तो इंदिरा गांधी शांति पुरस्कार शांति, निशस्त्रीकरण और विकास के लिए प्रदान किया जाता है। इसका नाम पूर्व प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी के नाम पर रखा गया है। इसे इंदिरा गांधी मेमोरियल ट्रस्ट द्वारा उन्नीस सौ छियासी से हर साल प्रदान किया जाता है। इसमें 25 लाख रुपए का पुरस्कार शामिल है। यह पुरस्कार वैज्ञानिक खोजों का उपयोग मानवता के लिए करने और वैज्ञानिक खोजों को सुनिश्चित करने के लिए अंतर्राष्ट्रीय आर्थिक व्यवस्था बनाने के लिए काम करने वाले संगठनों और व्यक्तियों के प्रयासों द्वारा प्रदान किया जाता है। तो दोस्तों, इंदिरा गांधी शांति पुरस्कार से सम्मानित किया गया है सर डेविड एटनबरो को। अगला करंट अफेयर है, वर्ल्ड सुसाइड प्रिवेंशन डे मनाया गया है दोस्तों 10 सितंबर को। तो जी हाँ दोस्तों, international association for suicide prevention IASP द्वारा हर साल 10 सितंबर को वर्ल्ड सुसाइड प्रिवेंशन डे यानी दुनिया भर में आत्महत्याओं को रोकने का दिन मनाया जाता है। इस दिन को मनाए जाने का उद्देश्य दुनिया भर में आत्महत्या को रोकने के लिए जागरूकता बढ़ाना है। वर्ष 2020 विश्व आत्महत्या रोकथाम दिवस का जो विषय है दोस्तों वो है working together to prevent suicide. तो जी हाँ दोस्तों, एक बार फिर से दोहरा दूं, वर्ष 2020 की जो वर्ल्ड सुसाइड प्रिवेंशन डे है उसकी थीम है working together to prevent suicide. बात करें वर्ल्ड सुसाइड प्रिवेंशन डे के इतिहास के बारे में तो international association for suicide prevention IASP, विश्व स्वास्थ्य संगठन WHO और world federation for mental health WFMH के साथ मिलकर 2003 से लगातार दुनिया भर में विश्व आत्महत्या रोकथाम दिवस के विभिन्न कार्यक्रमों का आयोजन करता है। बात करें international association for suicide prevention के बारे में तो international association for suicide prevention IASP एक गैर सरकारी संगठन है जो आत्महत्या और आत्मघाती व्यवहार को रोकने, इसके प्रभावों को कम करने और शिक्षाविदों, मानसिक स्वास्थ्य पेशेवरों, संकट श्रमिकों, स्वयंसेवकों और हत्या को रोकने के लिए काम करने वालों के लिए एक मंच प्रदान करता है। 1960 में दिवंगत प्रोफेसर एरविन रिगेल और डॉक्टर नॉर्मन फारबेरो द्वारा स्थापित आईएएसपी में अब 77 देशों के पेशेवर और स्वयंसेवक शामिल हैं दोस्तों। तो ये थे दोस्तों 11 सितंबर के करंट अफेयर्स। अब बात करते हैं हमारे पिछली वीडियो के क्वेश्चन के बारे में। हमारी पिछली वीडियो का क्वेश्चन था international day to protect education from attack कब मनाया गया है, और इस क्वेश्चन का सही उत्तर है दोस्तों ऑप्शन नंबर ए 9 सितंबर। और इस प्रश्न का सही उत्तर दिया है साक्षी आर्या ने। अब बात करते हैं दोस्तों हमारे आज की वीडियो के क्वेश्चन के बारे में। हमारी आज की वीडियो का क्वेश्चन है, Indian rating ने चालू वित्त वर्ष में भारतीय अर्थव्यवस्था में कितने फीसदी गिरावट का अनुमान जताया है? आपके ऑप्शन है ग्यारह दशमलव दो प्रतिशत, तेईस दशमलव नौ प्रतिशत, ग्यारह दशमलव आठ प्रतिशत और बाईस दशमलव छह प्रतिशत। आपको इस क्वेश्चन का आंसर दोस्तों हमारे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना है दोस्तों। जैसा कि दोस्तों आप सभी को पता है, हर संडे सुबह ग्यारह बजे उत्तर पाठशाला आप लोगों के लिए रिवीजन प्लेटफॉर्म लेके आता है, जिसमें हम वीकली करंट अफेयर क्विज ऑर्गेनाइज कराते हैं, जिसमें हम दोस्तों वीकली टॉप 50 एमसीक्यू आपके लिए लेके आते हैं। तो दोस्तों वीकली करंट अफेयर्स के रिवीजन के लिए आप उस क्विज का हिस्सा जरूर बनिएगा। और दोस्तों आपको वीडियो कैसा लगा वो आप हमें हमारे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइएगा। और आपके कोई हमारे लिए सुझाव हो तो अपने सुझाव भी हमें हमारे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइएगा। That's all for today, thank you, till next video.